दोस्तों, अगर आप नए मैकेनिक हैं और आपसे एक सवाल पूछा जाए कि इन छोटी वाली आईसीज को हम निकालें तो कैसे निकालें, तो दोस्तों आपका आंसर होगा एसएमडी मशीन की मदद से इनको हम निकाल सकते हैं। दोस्तों आपका कहना भी बिल्कुल सही है। तो दोस्तों आज आपको एसएमडी मशीन के बिना एक आयरन से ही इन आईसीज को निकालना सिखाऊंगा, बिल्कुल सेफ तरीके से और बिना प्रिंट तोड़े हुए इन आईसीज को हम इजी तरीके से निकाल सकते हैं और छोटी वाली आईसी और बड़ी वाली जो ये वाली आईसीज हैं इनको हम आसानी से निकाल सकते हैं। दोस्तों वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, हेल्पफुल है और आपके लिए नॉलेजफुल भी है। वीडियो को पूरा देखिए, स्किप मत कीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और ऑल वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जी हाँ, हम इन आईसीज को बहुत ही आसान तरीके से, बिल्कुल सेफ तरीके से एक Soldering iron की मदद से निकाल सकते हैं। जो प्रोफेशनल और ओल्ड मैकेनिक हैं वो तो बहुत अच्छी तरीके से जानते होंगे किस तरीके से आयरन से निकाला जाता है, लेकिन और जो नए मैकेनिक हैं उनके प्रिंट वगैरह तोड़ देते हैं और बहुत सारी दिक्कतें करते हैं। लेकिन एसएमडी मशीन से तो बहुत इजी तरीके से निकल जाती है, लेकिन अगर हमारे पास नहीं है, वो बहुत महंगी पड़ती है, तो हम इसको आयरन से बहुत ही सेफ तरीके से निकाल सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, चलिए एक लाइक कर ही दीजिए, इससे हमारा मोटिवेशन लेवल बढ़ेगा और आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे टॉपिक पर वीडियो हमेशा लेके आता रहूँगा। तो चलिए अब करते क्या हैं, यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा इनको टिकाने के लिए एक होममेड पीसीबी स्टैंड का, जो मैंने घर पे ही बना के रखा हुआ है। आप भी बना सकते हैं, देखिए बहुत ही ईजी है। आ, वैसे यहाँ पीसीबी स्टैंड मुझे मिल नहीं पा रहा था, इसलिए मैंने यहाँ पर इसको यूज़ किया है। तो चलिए सबसे पहले ये वाली आईसी से स्टार्ट करते हैं, फिर आपको दूसरी आईसी और उसके बाद तीसरी आईसी निकालना, अलग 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 लेग वाली निकालना सिखा दूंगा। चलिए सबसे पहले इसको यहाँ पर फंसा दिया इस तरीके से और फोकस मैं पूरा आईसी पे करूँगा ताकि आपको इजी तरीके से दिख जाए और समझ में आ जाए। तो अभी करना क्या हमने, यहाँ पर सबसे पहले आईसी की जो लेग्स हैं इनमें पेस्ट लगा लेना इस तरीके से, ताकि हमारा जो है आईसी का जो निकालने का वर्क है बिल्कुल ईजीली हो जाए। पेस्ट से बिल्कुल रांगा ढीला हो जाता है और रांगा जो है जो लगता है पेस्ट की ही मदद से लगता है। तो बहुत अच्छी सोल्डरिंग के लिए पेस्ट का इस्तेमाल आप ज़रूर कीजिए। यहाँ पर हम सोल्डर वायर का यूज़ करेंगे। आयरन ही हमारी हीट हो चुकी है। तो अभी करना क्या है, इनकी सारी लेग्स पे हम हमने यहाँ पर रंगा भर लेना है। देखिए और ज़्यादा फोकस कर लेता हूँ ताकि आपको बिल्कुल ईजी तरीके से दिखाई दे। देखिए इस तरीके से चारों तरफ आपने दो सॉरी दोनों तरफ आपने बिल्कुल इस तरीके से रांगे को भर लेना है। यहाँ पर आपको थोड़ा अजीब सा लग रहा होगा देखने में, क्योंकि यहाँ पर इसको निकालना है भाई, रांगा क्यों भरें। चलिए पूरा देखते रहिए, समझ में आ जाएगा आपको। तो वीडियो हो सकता है एक या दो मिनट लंबी हो, स्किप मत करें वरना आप इसको मिस कर जाएंगे और बहुत सारी चीज़ें आप पहले तो आप क्या करते हैं वीडियो को आ, स्किप कर देते हैं, बहुत सारी चीज़ें आप सीखने से वंचित रह जाते हैं। आ, निकालना आप किस तरीके से, देखिए थोड़ा सा मैं इसको एडजस्ट कर दूँ, तो एडजस्ट कर दिया मैंने यहाँ पर। चलिए इस, इसको चिमटी से इस तरीके से पकड़ लेना है और यहाँ पर हमने क्या करना है, यहाँ पर इसको हीट करना है इस तरीके से और इस तरफ भी हीट करना है। देखिए इस तरफ और इस तरफ दोनों तरफ हीट करते रहना और देखिए कितनी देर में निकली, आपने लाइव इसको देखा। और उसके बाद क्या करना है, इसको यहाँ पर रांगे को इस तरीके से यहाँ पर झाड़ लेना है और यहाँ पर आप इसको क्या कर सकते हैं, और यहाँ पर एक दो कंपोनेंट जो हमारे निकलते हैं उनको लगा लेना है। देखिए ये देखिए कोई भी प्रिंट हमारा यहाँ पर नहीं टूटा। देखिए जो हमारे कंपोनेंट निकले हैं उनको हम यहाँ पे फिर से लगा लेंगे और आप देख सकते हैं प्रिंट कोई टूटा तो आप बिल्कुल लाइव आपने देखा कि दो या तीन सेकंड में यहाँ पे निकल गया। इतनी जल्दी तो एसएमडी मशीन से भी नहीं निकलता। देखिए सारे प्रिंट यहाँ के साबुत हैं। और लगाने के लिए फिर से आप इसको लगा लीजिए बिल्कुल ईजी तरीके से यहाँ पर रखिएगा। फिर यहाँ को यहाँ पर इसके जो प्रिंट है उनके ऊपर बैठा के इनको इस तरीके से लगा लीजिए। चलिए यहाँ पर आपको लगा निकालना सिखा था लग, और लगाना तो बहुत ही ईजी है वो। चलिए एक एक आपको लगाना भी लास्ट में सिखा दूंगा। सबसे पहले यहाँ पे निकालने का, और यहाँ पे जो हमारे टुकड़े से हैं रांगे के जो बचे हुए थे इनको यहाँ पे से रख लेंगे। देखिए सॉरी, इसको यहाँ पे हम इस तरीके से दूसरी आईसी के कॉर्नर पे लगाएंगे। तो यहाँ आपको अदर कंपोनेंट डिस्टर्ब कर सकते हैं तो उनको निकाल के फिलहाल अलग कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। और छोटे आयरन का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे कंपोनेंट डिस्टर्ब नहीं होंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से और इस तरीके से दोनों तरफ हमने सॉरी इस तरीके से आप इस वाले का भी यूज़ कर सकते हैं। ये वाली जो हमारी ये है हमारी चिमटी ट्वीजर बोलते हैं इसको, इसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से और इस तरीके से दोनों तरफ आप इसको हीट करते रहिएगा और ये निकल के हमारा बाहर आ गया। देखिए झट से निकल गया और प्रिंट हमारे बिल्कुल सेफ है। देखिए प्रिंट बिल्कुल सेफ है। जो कंपोनेंट हटे हैं उनको लगा लेना है आसान तरीके से। ये यहाँ पे ख़राब पीसीबी का यहाँ पे यूज़ किया है तो जल्दबाजी में कोई दिक्कत नहीं है, आप इस तरीके से इसको निकाल लीजिए। चलिए अब इस आपके बाद आपको अगली वाली आईसी लगाना सिखाता हूँ जो बहुत ही बारीक लेग्स वाली होती है। उसके लिए तो सभी लोग एसएमडी का ही इस्तेमाल करते हैं, तो उसके लिए भी इस तरीके से आप उसको निकालने के लिए भी इस तरीका यूज़ कर सकते हो। बहुत ही सेफ तरीका। अगर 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 आपको अगल बगल में कोई कंपोनेंट दिख रहा है तो उसको हटा लीजिए ताकि वो डिस्टर्ब ना करे। तो ध्यान से आप, क्योंकि पीसीबी में मेंशन रहता है, जैसे कंपोनेंट निकालते हैं और बाद में भूल जाते हैं तो मेंशन रहता है भाई वहाँ पे। देखिए जहाँ पे कैपेसिटर होगा सी, जहाँ पे कैपेसिटर डी डायोड और आर रेजिस्टेंस और इस तरह के कोड कोड वहाँ पे होते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती। आजकल जो पीसीबी जाती है उन पे सारे कोड मेंशन रह। यहाँ पे भी उसी ट्रिक का हम इस्तेमाल करेंगे। चलिए यहाँ पर रांगा थोड़ा ज़्यादा लग सकता है, लेकिन क्या है कि आपको एसएमडी मशीन वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पर इस तरीके से इसको भर लेना है। देखिए देखिए यहाँ पर भर लिया मैंने, इसको भी इस तरीके से भर लेना है। यहाँ पर देखिए इस तरीके से यहाँ पर भर लिया, तो यहाँ पर भर भर के इसको लगा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए यहाँ पर लगभग भर चुका है और यहाँ पर इस तरीके से हम इसको निकालेंगे। देखिए यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर लगा लिया है और इसको इस तरीके से हमने यहाँ पर निकाल लेना है। देखिए अब आप ही बताइए कि मुझे इसको निकालने में कितना टाइम लगा। अब बिल्कुल कोई भी प्रिंट इसमें नहीं टूटा है, बिल्कुल लाइव दिखा रहा हूँ आपको। ये देखिए, आपको थोड़ा जूम करके मैं दिखाऊं तो आप देख सकते हैं सारे के सारे प्रिंट इसमें साबुत। तो देखिए बिल्कुल साबुत है, कोई भी प्रिंट नहीं टूटा। इसको लगाने का तरीका भी बिल्कुल आसानी से, चलिए मैं बताता हूँ इसको लगाते कैसे हैं। चलिए अब इसको थोड़ा सा टाइम लग सकता है लगाने में, क्योंकि लगाने का जो तरीका है बिल्कुल आ, हमने पिन पिन वाइज इसमें बैठाना पड़ेगा। देखिए आसान तरीके से हम लगा लेंगे। पहले मैं इसकी लेग को साफ़ कर लेता हूँ। देखिए सारी लेग को हमने क्लीन कर लेना है, पेस्ट वगैरह लगा के इसको हमने इस तरीके से क्लीन कर लेना है। हाँ, अगर आपको लगाना आता है तो आप वीडियो को स्किप कर सकते हैं, नहीं आता तो वीडियो को पूरा देखिए या लाइक वाइक कर दीजिए, और आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट भी मिलता है। तो इस तरीके से इसको क्लीन कर लेना है, ये क्लीन हो जाएगा। देखिए इसका दूसरा तरीका भी इसको क्लीन करने का, इसका दूसरा तरीका है आप डिसोल्डर वायर का इस्तेमाल कीजिए। डिसोल्डर वायर से बहुत अच्छी तरीके से क्लीन हो जाता है। अगर डिसोल्डर वायर नहीं है तो इसी तरीके से आप इसको क्लीन कर सकते हैं। आईसी थोड़ा सा इधर उधर भाग गई है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर देखिए इस तरीके से हमने इसको क्लीन कर लिया है। और ऐसी जो लगाने के तरीके होते हैं दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ, बहुत सारे लोग गलती करते हैं, जिसको जो नए नए इस फील्ड में होते हैं वो सब बहुत सारी इसमें गलतियाँ करते हैं। यहाँ पर आईसी में एक पॉइंट देख रहे हैं, ये बिंदु, और यहाँ पर नीचे भी आप पीसीबी में एक यहाँ पर कट वाला हिस्सा देखेंगे तो इस बिंदु का हिस्सा इस कट वाले हिस्से की ओर को ही हम करेंगे, यहाँ पर इंडिकेट होता है। तो चलिए इसको मैं पीसीबी स्टैंड में इस तरीके से लगा लेता हूँ। देखिए बहुत बारीक वाली आईसी मैं आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पर बहुत ही हमें सावधानी पूर्वक ये काम करना होगा। देखिए यहाँ पर इस तरीके से मैंने इसको बैठा लेना है अच्छी तरीके से, पीसीबी को अच्छी तरीके से मैं बैठा लेता हूँ पहले। यहाँ पे क्या करेंगे, थोड़ा सा नीचे पेस्ट लगा लेंगे। देखिए इसके नीचे मैं पेस्ट लगा लेता हूँ, इस तरीके से पेस्ट लगा लिया है। थोड़ा सा एक दो मिनट ज़्यादा फालतू लग सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप तरीका इसको सीख जाओगे। देखिए पेस्ट लगाने से थोड़ा सा यह अटैच हो गया बिल्कुल। जहाँ पे इसके प्रिंट हैं वहीं पे हमने इसको अटैच करना है, ये नहीं कि हमने दूसरी जगह अटैच करना है। बिल्कुल इस तरीके से आप अटैच इसको कर लीजिए और इस तरह भी देख लीजिए कि हमारा यह फिक्स हुआ कि नहीं। देखिए गलत अगर लगता है तो ऐसी शॉर्ट सर्किट हो सकती है, इसमें कोई भी दिक्कत आ सकती है। वैसे ये पीसीबी मेरे पास ख़राब पड़े हैं तो आपको एक प्रैक्टिकली मैं यहाँ पर बता रहा हूँ। तो अगर आप रियल में कर रहे हैं तो बिल्कुल ईजी तरीके से इसको अच्छी तरीके से बैठाइए और फिर आप इसमें ऐसा कीजिएगा। तो यहाँ पर इस तरीके से आपने करना है, प्रिंट को प्रिंट के ऊपर बैठा लेना है और फिर उसके ऊपर यहाँ पे सोल्ड करना है इस तरीके से।
यहाँ पर इस तरीके से इसको सोल्ड करना है। देखिए ये सोल्ड हो चुका है और यहाँ पर इसको भी इस तरीके से सोल्ड करना है। देखिए यहाँ पर इस तरीके से यह सोल्ड हो जाएगा बहुत ही आसान तरीके से। और जो यहाँ पर फालतू की सोल्डर यहाँ पे बिखरी हुई है, इसको क्या करेंगे आप डिसोल्डर वायर की मदद से निकाल लेंगे। चलिए वो भी आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर डिसोल्डर वायर मेरे पास पड़ी है, देखिए यहाँ पर फिर आपको देखिए क्या करना है, इस तरीके से लगाना है और फालतू की आपको यहाँ पर सोल्डरिंग बाहर कर लेनी है। देखिए आपको अभी इसको निकाल के दिखाऊंगा, ऐसी बिल्कुल फ्रेश कंडीशन में हमारी लग चुकी है। तो यहाँ पर छोटी वाली आप आयरन का इस्तेमाल कीजिए तो उससे और अच्छी तरीके से यहाँ पर काम हो जाएगा। चलिए यहाँ पर आपको दिखाता हूँ। <clears throat> तो आप देख सकते हैं आईसी किस तरीके से बैठ गई है। यहाँ पर थोड़ा सा मैंने क्लीन वगैरह करनी है, उसके बाद ये बिल्कुल अच्छी तरीके से दिखने लग जाएगी। चलिए यहाँ तो आपको सिर्फ प्रैक्टिकल करना था, यहाँ पर बता दिया मैंने, बिल्कुल लगाना भी बता दिया और निकालना तो बहुत ईजी तरीके से आपको बता। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वाकई में अच्छी लगी तो उसको लाइक ज़रूर करना यार, कमेंट करके बताना आपको कैसी लगी और आपने कितना सीखा और क्या सीखा यह ज़रूर बताना। इससे हमें भी फीडबैक मिलता है और हमें भी पता चलता है कि हमारे सब्सक्राइबर कितना सीख रहे हैं और कौन-कौन नए मैकेनिक है ये ज़रूर बताना, और उन्हें क्या कुछ नहीं आता ये भी कमेंट में ज़रूर बताना। और आगे इस तरीके से बहुत ज़्यादा मैं और अलग-अलग टॉपिक पे वीडियो लाऊंगा जो नए-नए मैकेनिकों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। अगर आप मेरे साथ Facebook, Instagram या ट्विटर पे जुड़ना चाहते हैं तो उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं, मुझे मैसेज कर सकते हैं, कोई भी चीज़ें वहाँ पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, मैं तुरंत रिप्लाई कर दूंगा। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जाने से पहले एक लाइक ज़रूर कर देना, वीडियो को शेयर ज़रूर करना। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।